हेलो गाइज, वेलकम और वेलकम बैक तो माई यूटूब चैनल तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि सावली लड़कियों पर किस रंग की साडिया अच्छी लगती हैं और अगर इस वीडियो में दिखाए गई किसी भी साडिय को आप खरीदना चाहती हैं तो वीडियो क तो आंत तक जरूर देखना क्योंकि आंत में ही मैं बताऊंगी कि आप वीडियो में दिखाए गई किसी भी साड़ी को कैसे खरीच सकती हैं और हाँ अगर आपको मेरा कॉंटेंट अच्छा लगे तो इस चैनल पर और भी बढ़िया बढ़िया वीडियो अपलोड़ेट हैं ज रिड कलर का ही डारकट शेड होता है यह सावली रंगत को और ज्यादा निखारता है डुकों मोगों को एक बाद का ध्यान रखना चाहिए उनको हलके रंगों का चुनाफ करने से बचना क्योंकि हलके रंगत को और ज़्यादा दबा देते हैं यह टिप मेल्स और फीमेल्स दौनों के लिए हैं तो इस बात का जरूर धान रखें दूसरा जो कलर है वो है ग्रीन कलर मतलब की हरा रंग ग्रीन कलर की साड़ी को चूज करते टाइम आप एक बात का ध्यान रखें कि आपको नियोन ग्रीन या अगर आप अब ही टक हरे रंगी साड़ी को अबने वौर ड्रο में शामिल किया है तो देर किस बात की है जल्दी करिये सैघ्स साड़ी अपने वर्ड्रो में शामिल टीसरा जो कलर है वह है ब्लैक कलर मतलब की gal रंग यह एक रॉयल कलर होता है और मुस्टली हर स्किंटोन पर अच्छा लगता है ब्लाक कलर में भी काफी शीड आते हैं तो आप इस कलर को एक बार जरूर ट्राइब करें आई होप आपके ऊपर ब्लाक कलर का कोई ना कोई शेड तो जरूर अच्छा लगेगा मेरा अगर वहां मतलब की गुलाबी रंग इस में भी आपको ध्यान रखना है कि न canal पिंग के लाइट के नहीं करना है कि या इतनी खिलेगी नहीं हम लोगों पर लेकिन अगर आप बोल्ड लुक चाहती हैं तो आप जरूर लाइट शेट को ट्राइक कर सकते हैं आखरी जो कलर है वह मस्टर्ड येलो ये कलर ना येलो कलर का थोड़ा डार्क शेड होता है यह रंग वीटेश स्किन टोन के लिए स्किन टोन वाली लोगों के लिए बैस्ट ऑपशन नहीं है मीडियम स्किन टोन के लिए तो बढ़िया है तो आप आते हैं मैं प्रोवाइड कर दोंगे उस लिंक पर क्लिक करके आप अपनी पसंदीदा साड़ी को खरीच सकती हैं ये यह विडियो होती है यहीं पर I hope आपको विडियो पसंद आई होगी अगर बिडियो पसंद आई है तो मिलने दियो में विडियो ब्रet G точ